तो फेल जेम फैमिली एक जादूई सफर यानि कि हॉगवर्स लेगेसी के एपिसोड 7 में आप सभी का स्वागत है और अगर आपने इस सीरीज के यहां तक के एपिसोड्स मिस्स कर दियें तो भाई मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि आप यहां तक के सारे एपिसोड्स जाना है न कि Goblin Ranrock को और उसके आदमियों को इस प्राचीन जादू के बार में इतना सब कुछ कैसे पता है और वो प्राचीन जादू की शक्तियों को यूस कैसे कर रहा है तो चलो फिर आज के गेम प्ले स्टार्ट करते हैं बहुत सारे काम करने हैं और आज भी हर कि मुझे डीक से जाके मिलना है ओके डीक या देना अपना सस्ता डॉबी कैसे तो हॉगवर्ट्स के अंदर भी मुझे उडाने दे रहे हैं जाडू वरना मुझे लग रहा था कि स्कूल की प्रापरटी में उडाने नहीं दिया जाएगा सिर्फ ग्राउंड्स में जाडू लेकर उड़ सकते हैं लेकिन सही है चलो यहां उतर जाते है भाई अच्छा उस ज़रूरती कमरे के अंदर है टीक पतानी क्यों पुलाया भाई टीक ने एक पत्ती अपने पत्ती को आत्मा बनने की बाद भी बारे जा रही है मेरी बुक का एक पेज इसके अंदर भी है निकाल लेता हूँ यह अबजेक्टिव पढ़ते ही जा रहा है अब फील्ड गाइट के पचीस पेजेस कलेक करना है पहले कितना थे स्टार्टिंग में आई थिंक दस था फिर पंदरा हुआ अब टैरेक्ट पचीस चलो डीक है रूम आफ रिक्वार्मेंट्स के पास पहुँच गया है यानि क जरूरती कमरे के पास पहुँच गए है यानि कि कुछ तो खास बात होगी वरना यहां नहीं बुलाता बैग ने ने बुला है ओ भाई साथ यह बैग क्या करेगा आत्मी को अंदर खिश लेगा क्या पर्फेक फिर गादर करेगा तैनो इंदर एगेजाग इज़ चानि एक्छ एगेज़ अवर इंदर फर्फेस्ट काई थ pont सप़र्फेस्टिमिक भी किसे थें को ब्रेस्टिमि मुन पाकड सकते एगेजेों तो जो भी इस बाहर गूम रहे ना जिने शिकारी मार सकते हैं, वो इस बैक के अंदर सेफ रहेंगे और डीक ने बुला ना कि वो सिखाए गए कि इस बैक को कैसे यूज करना है अच्छे से, आजा डीक तो यादे ना, लास्ट अपसोड में मेरा बीस्ट क्लास लिया था प्रॉफिसर होविन ने और उन्होंने बुला था कि होगवर्ट के बाहर शिकारी बढ़ते जा रहे हैं, और जितने भी बीस्ट है न सब का वो शिकार करके उन्हें जान से मार दे रहे हैं और रॉकी भी उन बीस्ट को बचाना चाता था, इस ती जरूरती कमरा सबज गी है, इसको क्या चीज़ की जरूवत है, इस ती एक बैग मिला है, जिसका नाम नापसाक है, उसमें हम बीस्ट को कलेक्ट कर सकते हैं, चलो डिगे I'm ready to learn how to use the nabzak, perfect, Dick loves an outing Okay, यह Harry Potter movie से अचानक से यह Fantastic Beasts and Where to Find Them वाली movie क्यो स्टाटो कही है, उसमें था ना, बीस्ट बैग में कलेक्ट होता था, जा तक मुझे याद आ रहा है, मैंने अच्छ से देखा नहीं है, लेकिन हा, उसमें था, जो हीरो ता उसके पास एक सूटकेस था, और उसके एक बड़ Okay, so Deek बता और अजिए को एक पास्ट हें एक नापस्ट कारी कहा है, आओ कि यह एक एक शिकारी की लिए काम किरता था, और वहीप दीब पाहली इसस्ताट को एक पास्ट कराथ नापसाश क किक्ट एच्छ सब्सकीन और इस्पेशल उर नहीं शाथ हाुआ है, इस तरी नाप अण्ञाबसागे कर फक्री तटो द oke यू झाल Diक है कर फक्री से कि उपिए पाल कर फॉबचा है , इल्मझा फक्रिय जा faudra एकॹल kulli अळ outreach तरहरा उन्या你是 Intelal जो फटाबस्टिक पेर के सुछाटी बीस्ताईल , आबस उतके सुछागे है भाह टरूरू मुझे जाके बात करने हैं लेकिन यहां बहुत सारे पफस्किन है इनको भचाना रॉकी की ज़िमेदारी है आजो जब आहिए तो सब को लिजाते है नहीं रॉकी पफस्किन को बोला है कि अब सब ठीक है बहुत तीज है यह पफस्किन उईज हमें बेडंको जाए तो समयन सब आपव्र ता डीक्रिवस्किन, डीक तो नहीं आटेछेशों मेंüz तक ब्लाज़ाए अगrym Rocky बोला है कि प्रोफिसर होविन को कभी इस बात पर यकीन नहीं होगा Rocky यह पर बीस को कलेक्ट कर रहा है जलो आप डीक से बात करते है बीक कorsी जाएगिन करें बीक इसारो जहा के से सकतर है इक करें जहाए अएपbyने आपएटर आपी इस चीनोहा है जार बीस्थ के जाएगिने जहाँ आप च्छ מאज atि जाएगिनार्ट इस इसा धICti कानेग talks तो टीक ने मुलाना कि उसे नहीं पर्शिं को पकड़ कि उसके साथ क्या करते हैं। लेगिन डीक को एतना यकीन है कि यह पफ स्किन मेरे पास जादा सेफ रहेंगे। बोला कि अप आसानी से बचा लिया है। लेकिन उड़ने वाले जो बीस है ना उनको बचाना और मुश्किल होगा और जहां मैं अभी जार हो ना वहां मुझे उड़ने वाले बीस जिनका नाम जोबर नौल है वो मिलेंगे और उन्हें अब बचाना है दीक मैं आगया हूँ चलो बात करते है तो डीक बता रहा है ना कि जोबर नौल को मैं लेवियोसो जादू से थोड़ा स्लो कर सकता हूँ और उसके बाद वो नापसाग के अंदर असानी से चला जाएगा चलो डीक है मैं बचाने ही कुशिश करता हूँ तो हाथ में लेवियोसो जादू भी रख लिया जाएगा ओके ये जोबर नौल लेवियोसो पेड को लग गया लेवियोसो जोबर नौल को लगना चाहिए था ओ भाई सही बोला था डीक ने पफसके ना असानी से नैपसक में चले आदे दे लेकिन इनका टाइम जादा लगेगा कोई बात ने कोई बात ने इस पार हो जाएगा अरे बहुत दूर है रेंज से बाहर है रॉकी समझा रहा है जोबर नौल को के अराम से रॉब बैग में मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुचाने वाला अच्छा डीक ने बताया था कि इस बैग की यह कैपसिटी है उतनी बीस को कलेक कर सकता है एक बार में बता नहीं कितनी कैपसिटी है मुझे नहीं बता एक लास्टी बचा है जोबर नौल उसको कलेक करने तो उसके बाद बात करते हैं अंगी हूश् Coach Him युछा है युछा है ऑ्यले बताद कर सकते हैं अंगी है बचाना सिफ एक को था लगिन मैंने सब को बचा लिया तो चलो आप डीक से बात करते है तो इस एरिया में ना एक और बीस्ट है जिनका नाम मून काफ से अब उनको बचाना है चलो डीक है अपनाँ अविया इस बाली बाइ अवाइब कर दो कर तो एरिक अहालकुंट है य। इस थी किरांडेम ये टे मेंश्아फ बाटना ये घर और फार्स इन काफ़ा नाड़ जा बालाशे वि手 ये recommend भne if बाली कि ए? So, unfortunately, unless you have a way to hasten time, you might sometimes have to wait until nightfall to see them. So, mooncalf is only at night in the sky, so now to save them, or I will have to pass some time here, or I can do it directly in the night. I shall go and find a mooncalf then. Dick, we'll be waiting for your return. So, let's go, Dick, let's do it at night. I'll go, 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 I'll go. Map on, do it at night and day, so much fun. I have an option myself. Okay, so their name is mooncalf. Dude, they are very loving, you know? Three more collect, oh, man. So, mooncalf is a little bit, Rocky has to save them. That's why these people are running. They will stop them. Hey, let's go, let's go. Okay, fantastic beast, the jungle world in the pack was very powerful. He will party. I try to fight in the pack. We are going to be talking with Deak. But when I'm here, I collect more mooncalf. Like this. I love you. I love you. I love you. So, there's nothing like that. अब ही तो यह तीनों ही छोटे बीस्त है और बड़े बड़े बीस्त को कलेक्ट करना होगा हालत खराब जाएगी लडियोशो बहुत ही साथे मुनकाफ्स को बचा लिए बैग भी फुल होगा होगा तो चलो आप डीक से बात करते हैं तो टीक ने बुला ना कि और भी मैं बीस्त को कलेक्ट कर सकता हूँ लगिन फिलाल अभी जितने बीस्त को बचाया है ना उन सब को लेकर मुझे जरूरती कमरे के अंदर जाना है वहां पर डीक मिलेगा मुझे फैंटास्टिक बीस्त वाली मुवी की तरह कोई एक बड़ा से जंगल मिलेगा क्या इस बैक के अंदर तो मज़ा ही आ जाएगा चलो देखते है इस बार ही ते को शॉटकट ले लिया होगवाट्स के अंदर जाने का ऐसे बहुत लोग कॉमेंट करते हैं बाई शॉटकट ए यह के तुम घुम सकते हो और कोई घुमेंगा उसको स्कूल से निकाल दिया जाएगा वार रोकी वार अलगी जल्वे इस लड़के के चलो अब देखते कि इन जो बीस्त को बचाया है इनको मतलब कहां रखना है कैसे क्या करना है यह टीक बताएगा बीस्त को उनका निया घर दिखाने बोल रहा है डीक अच्छा तो बीस्त को कहा रखना ऐसा रूम इमाजिन करेगा रोकी तो यह जरूरती कमरा रोकी जरुट पूरी करेगा वाह यह मैजिन किया रोकी ने इतना चोटा सा कमरा अब यह कुछ जादे ही बढ़ा हो गया है इसके अदर के इसंदधर को नहीं पता है रिगन मैं समाझ किया इसके अंदर क्या है If you haven't watched the movie, I'll tell you that in the back of it, there was a whole jungle, very big, and I think it's in the back of it Rocky asked, is he where we came from? Here, they'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them. Let them see their new home. Here, now all beasts are safe, they'll live good lives, they'll also turn out a good life, so now beasts have to be free here. Three! One puff skin, one jobbernol, and one mooncuff. Only one, why? Where are the rest of them? I think it's only teaching beasts how to be free here. This piece of mooncuff is the most popular thing. I love this piece of mooncuff. विए ईमिल को स्था इक भेञे कि नफने विलकी वो फिल्टी नो पिलarks बícios एक इसी हे धाल, औरyas प्रीज इसी हो पष्यूर समख़ 있나 जैंटे लावा अभ्होंनHHHH लेक तूल इक और जे ओूर और रूम्मून perform Left ''Any Beasts Scytheram, Conhold?" ''Yes, She's well known for helping to care for beasts in need and she'll give you a fair price for them.'' ''Speaking of care, Beasts that are well fed and groomed we'll provide you with valuable magical materials such as puffskin hair for example.'' ''If you gather some magical materials from your beasts Deek can show you how to use them.'' ''Very well I shall let you know when I have some.'' तो यहाँ न मैं जितने जादा हो साखे बीस्ट को रख सकता हूं लेकिन अगर रूम की कैपसिटी फुल हो गई तो कोई मैडम पैक है जो मुझे हॉक्स्पींड में मिलेंगी उन्हें मैं जो भी बीस्ट कलेक्ट करता हूं उन्हें सौप सकता हूं वो बीस्ट का अच्छा ख्याल रखेंगे और मुझे कुछ पैसे भी दे देंगी ठीक है तीन बीस्ट मैंने अजाद कर दिये थे बाकी बारा बीस्ट भी यहाँ पर अजाद कर दे रहा हूं लेकिन टोटल सिर्फ यहाँ पर बारा ही बीस्ट रख सकता हूं ओके और डीक ने बोला ना कि इनका अच्छे से अगर ख्याल रखोगे खाना पीना खिलाओगे अच्छे से इनकी साफ सफाई करोगे तब यह कुछ जादूई चीज मुझे देंगे तो एक जॉबन नॉल का पर कलेक करना है और एक पॉफ स्किन और एक मून काफ का फर कलेक करना है ठीक है तो उनको पहले खाना पीना अच्छे से खिलाना होगा जैसा बीस क्लास में सीखा था और उनकी सफाई करनी होगी मैं खाना खिलाने जा रहा था गलती से सबको उठा दिया होगा मैं अरे अरे भागो मत आओ वापस आओ वापस आओ अच्छे इस पॉफ स्किन की सफाई करता हो ओके अब सिफ जॉबर नॉल से पर्च है यह उसका जॉबर नॉल का है जॉबर नॉल थोड़ा नीचे आना उड़ते रहा गा कैसे सफाई करूँगा हाँ जॉबर नॉल भाई दो चार पांच कर आँए रहा बहुती धीरे धीरे खा रहा है जॉबर नॉल और जब यह खाता रहा गया तो मैं इसकी सफाई नहीं कर सकता हूँ एक ताम पाम यहाँ एक ताम इस पर दीघ आप बात करेंगा है तो इन 20 से जो magical fur और पर collect किया है ना उसे अपने कपड़ों में लगा कर अपने कपड़ों की power increase कर सकते हैं और अपने कपड़ों में इन पर और fur को लगाने के लिए ना मुझे एक enchanted loom चाहिए यानि वो कपड़ा सिलने वाला नहीं होता है यानि कि वो कपड़ा बुनने वाला मशीन नहीं होता है लेकिन ये जादू ही मशीन है अपने कपड़ों में ट्रेट अड़ करना है और अपग्रेट करना है मेरे कपड़ों को इस loom की मदद से ठीक है जो पीज से कलेक्टिया ना पर और फर उनका क्या काम है वही अभी सिखा रहे है तो ये अच्छा है कि मुझे कहीं और नहीं जाना पड़ेगा अपना कपड़ा बुग्रेट करने के लिए बुग्रेट अड़ कर रहा हूँ इस तो इस देमिज विट इंसंडियों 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 मारों गा जो डामिज इंक्रीज और बुग्रेट बुग्रेट को बता दे ते काम होगे ओके तो डीक ने वही बताया कि जितने ज़्यादा पाउरफुल मैजिकल बीस्ट को तुम बचाओगे ना और उनका ख्याल रखोगे तो उतने ही तुमें पाउरफुल मैजिकल समान मिलेंगे जिससे तुम अपना कपड़ा अपग्रेट कर सकते हो और भी जादा एक जब सकतर, तुमें है कि आएक्ग प्रीक्त डीक मैजिकल भी यवाररीश गाउर्फुलिवीव और भी तो उस्तों एल्णा के जिए हो सब्सक्वार्फुलिवा सब्सक्र मैं हमें जर्खेस दूढ़ी अश्या है यदिए पाउर्फुल्च फेर्वर्यास भाण्वार्स ड यही बताएंगी कि इस जरूरती कमरे के इस्तमाल और अच्छे से कैसे करना है और मुझे मून स्टोन कलेक करने बोला है लेगिन मेरे पास पहले से बहुत सारा है प्रोफेसर विजदी बोल रही है कि इस कॉंजुरेशन स्पेल से तुम हर्बोलिजी टेबल और पोशन टेबल के हलावा भी बहुत कुछ कर सकते हो तो अभी मुझे दिवार पर पांच और जमीन पर पांच डेकोरेशन का समान लगाना है ठीक है बलो अभी जैसे तैसे लगा देता हो ताकि जल्दी से अब्जेक्टिव खतम हो अराम से बैट की रूम को सजाएंगे लेकिन अभी नहीं अभी जल्दी से बस इसको खतम करते हैं एक थोड़ा साइड या ना अच्छा कोई बात नहीं ऐसे अलग अलग भी लगा सकता था लेकिन जल्दी खतम करना है इसलिए जल्दी कर दे रहा हूँ एक बार सीख लेंगे तो फिर अपनी मर्जी से कर सकते हैं बात में अब दीवार पर पांस समान लगाना है ओके दीवार पर क्या लगा सकते हैं पेंटिंग ओ पेंटिंग भी है मिरर भी अच्छा चार और अब लगा दीया ना दू पेंटिंग मी लगा देते हैं ठीक है अब अब तो प्रोफेसर वीजी अब इस कॉंजरेशन स्पेल के बारे में आगे और कुछ बताने वाली है, बात करते हैं तो ऐसमान को बात किषसेशन को आगे अगे लिए बात किलिए कि लिए खाहत सेश्फ, इस भीज़ को बढाख सकते हैं वाल्टर इसक्रावेशन कछ्वेशन को कि अगे फिर बात के वाल्टर कि यह कुछ स्पेल्ड़ सेशिक्षट अब था यह पुछ सब्रन हैं एपना इस अल्टरिंग स्पेल को यूज करना चलो देखते है कि क्या इस्तमाल होताँ इसका अज़ करना है कि अपर्फॉर्ण डियु और शपाल अज़ करना है तो स्टाइल चेंज करना हैं चालर चेंज करना और शाइस चेंज करना ये तीन object is okay color वला हो गया है अब style चेंज करना है जाद रिंट्टिंग में चेंज कर सकता हूं यानि कि उसका style या फिर size चेंज कर सकता हूं याख है size वला होगया बशिंच करना है कि आप्ढ़ी हमार जिसन sense.... वह सब्स– जाहल कोशे दिए Bढ़ कर दोता है वह अप्षिंग सीर जाह प्रंच warranty भ्र्ण पोप्षिंग स हमाका बढ़ चाल करेंग जोते हमारे खना जियुक्ष भार्श कर दुष Maar छिशन कर दोतार ब्सक्ने करें हमेंаны तो फ्लोर और वाल जो चेंज कर सकते हैं वाँ तो professor Waisley ने बुला है निएक तो अपने इस रूम का महौल चेंज करो और अच्छा लगेगा रूप और दीग को प्रोफ़ेसर वीसली ने ये जादु सिखाया क्या हम का महौल का किसे चेंज करना है और दीग आप करके दिखाएगा Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience Of course What sort of overall look most appeals to you? टीक पूछा है कि रूम का हो overall look क्यास चाहिए तीन option है मेरे पास और मुझे लगते है कि डार्क और मिस्टेरियस यानि थोड़ा अंधेरा और जादूई टाइप का अच्छा लगेगा I'd like the room to feel mysterious and eerie As if I'm in the forbidden forest Surrounded by shadows Sounds perfect I don't think that this is a shadow guard camera It's very difficult Hmm, quite a difference Of course you needn't keep this style if you don't like it You can always ask Deek to change it back Now you have learnt a good bit about alteration Thank you professor Professor The room is full of possibilities Indeed No matter how much time I spend here The room always manages to surprise me So Professor Vizdi said कि जितना मैं इस रूम में रहती हूँ मुझे यह सप्राइस करते रहता है यह क्या हो रहा है ओ भाई यह रूम और बड़ा हो रहा है और इस पेस मिल गया मुझे तो पूरे एक और कमरा बिल गया समान भरने के लिए बहुत अच्छा तो जरूरत ही काणर है आपकी जरूरत समझ लेता है समझ गया था कि रॉकी को और इस्पेस की जरुवत है इसलिए एक और रूम अनलॉक हो गया है और प्रोफिसर वीजली यहां से जा चुकी है यह बोल कर कि अब यह तुम्हारा इस्पेस है अच्छे सी यूज़ करना समझदारी से ठीक है थांक्यू प्रोफिसर वीजली निया कमरा कहा है फ्लोर वॉल यह सब सब चेंज कर सकते हैं बहुत मजा है गया इसको डेकोरेट करने में और यहां पर जो भी अपना जरुवत का समान है ना लाकर रख सकते हैं अभी तो मतलब गेम आधा भी कम्प्रीट नहीं हुआ है अच्छा हुआ ना यह साइट मिशन कर लिया वरना यह सब पता ही नहीं चलता और अभी फिलाल में क्वेस्ट करेंगे क्योंकि एक साइट मिशन किया ना इन दा शैड़ आफ स्टेट सेबैस्टियन से मिलने जाना है क्योंकि उससे वादा किया था क्योंकि उसकी बहन एन से मिलने जाएगा रॉकी क्योंकि एन की तवित बहुत जादा खराब है और वो हॉगवर्ट्स नहीं आपा रही है तो उससे जाकर रॉकी और सेबैस्टियन मिलेंगे तो शायद Anne खुश हो जाए ठीक है तो Sebastian से मिलने जाना है Sebastian अभी भी बहुत दूर है यह देखो अच्छा खासा दूर है भाई और जिस साइड Sebastian है न वहाँ पर मेरा कोई फ्लू फ्लेम भी नहीं है यानि कि I think उस एरिया में गह ही नहीं हूँ वाई यह क्या है? मर्लिन स्ट्रायल अब रास्ते में मिल्या तो यह कुछ असा वगस को कम्प्लीट करी लेते हैं मर्लिन स्ट्रायल अभी तक जितना भी आए सब असान है बस दिमाग लगाना पड़ता है कि करना क्या है यह बाल को इसके अंडर डालना है क्या? लेकिन इसको अंदर कैसे ले जाएं आक्यू से अंदर ले जा सकते हैं खीच कर यही करना है यही करना है ऐसे से दो और है यहाँ पर दोनों को कम्ट्लीट कर दूँगा मर्लिन स्ट्राइल सथावाँ है भजय कर दो संदर को पुएर एको उर्ल कIES अपर यंदर की ओया! का एक अधिया! मैं चाहता हूं नग मैं इस बार हन्ड़ड परसंट खादम करो भाई उगवर्स लेकिशी अपिसोड्स बन जाएं यह था नग शुद मैं जाता हूं जाना इस बार हंडड़ड़ परसंट खड़ं कर दो बाया हुआ लगवर्स लेकिसी कशिव बन जाया है। लेकिन मेंन स्टोरी खतम करने पहले ही सारे साइड मिशन्स करूँगा यह भी कर सकते हैं किसी दिन एक दिन लाइफ स्ट्रीम कर सकते हैं सिर्फ साइड अबजेक्टिव का मेंन स्टोरी को रखेंगे एपिसोड में आप लोग बताना कॉमेंट करेंगे ऐसे किया जाए कि सारे साइड अबजेक्टिव अभी तक बहुत सारे हैं तो उन सबको मैं लाइफ स्ट्रीम में एक दो घंटे के अंदर अराम से कर सकता हूँ और जो मेंन स्टोरी है उसको एपिसोड में रखेंगे ऐसा भी कर सकते हैं तो कॉमेंट करेंगे आप लोग बताना है कि ऐसा किया जाए या फिर साइड अबजेक्टिव की भी विडियो ही बनाए जाए सेबैस्टियन इतना दूर क्या कर रहा है भाई साथी में चलता सब बच्चे बिचारे होगवर्ट्स में पढ़ा ही कर रहे हैं सिर्फ रॉकी है जो इधर से उधर गूमते रहता है और जब देखो तब जाडू पे निकला हुआ है और किसी को देखा आसपास उड़ते वे मैंने तो नहीं देखा शाद नहीं इन बलून्स को भी फोड़ना है ये भी अब्जेक्टिव है तो जाडू से बलून्स फोड़ना है ये भी एक चैलेंज था वाह और पता नहीं क्या क्या चैलेंज है ये सारे साइड अब्जेक्टिव है इस साइड की एरिया में न फॉर्स टाइम आ रहे हैं हम लोग नहीं क्योंकि अगर मैं यहाँ पे पहले आता तो कोई न कोई फ्लू फ्लेम तो अक्टिवेट रहता लेकिन मैं यहाँ नहीं आया हूँ अभी तक पता यह गेम पता नहीं अभी और कितना बाकी है बाई यह इतना बाकी है अगर साइड अब्जेक्टिव भी करेंगे तो कुँशन वारे डिल्फ लिल्फ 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 लिल्फू भी है उसको है अक्टिवेट कर अगा तक यहाँ जब ही आज बयाँ तो आना असान रह है टो खोर्याजी आज एस जाए आज़ आज एसे एड़ा, आज़ा है तेरी गहर चलते है I heard a goblin refer to wizardkind as wand-carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me an ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on. I'll take you to my uncle's. This way. Sebastian is telling me that Ranrock's father was the only one who was here to live. This place was not like before. Sebastian is telling me that everyone was the only one who was here to play. But Ranrock's father was the only one who was there to go. So all of us are scared of the Anne. And Sebastian's father was the only one who was there to be a goblin. And Sebastian's uncle is the only one who was there to be a police. But they're not going to catch the goblin. Sebastian has to know who was the only one who was there to be a victim. So let's go. Let's see. Sebastian is the only one who was there to be a victim. He is the only one who was there to be a victim. मंने के अंकल कोई नाज नहीं है मास्ते हैं नात्री को दूद है राक्वी को लग जा तो कि already अंकल है और किस भी सुछड़ के साथ अर देशड़ के संत्र तो पहले अंकल से बात करते हैं, यतने बढ़के वह क्यों अंकल? तो Sebastian के अंकल बोल रहे हैं, कि मैं अपने भतीजे के हरकत के लिए माफी मागना चाता हूँ, क्योंकि उसको समझ में नहीं आता है कि कब रुकना है, उसको ऐसा लगते है कि वो अपनी बहन की मदद कर सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है. रुकना है कि अंकल बोले कि अगर कोई लाज है ना तो Sebastian जरूरूर ढूंड लेगा, कल ने बोले कि नहीं यह जो काला जादू किया है, इसका कोई लाज नहीं क्योंकि नहीं बताने वालेगी कि इस टाइप का काला जादू उन्होंने आन के उपर किया है, और अगर उमीद होगे कि वो ठीक हो जाएगी तो यह बहुत बुरी बात है, और अब सिफ यही करने के लिए बचाए कि अन को अच्छे से रखें और यह जो रान्रॉक के वफदार उनके रास्ते से दूरी रहें, Sebastian के अंकल भी गलत नहीं, मतलब यह भी अपने स्टाइल से ख्याल रखने ही अच्छिश करें शिंड है मैंने भी तरीफ की सेबैस्टियन के अंकल की लेकिन है ये खडूस, बिलते हैं कि दोनों मेरे जिद्धी भाई के बच्चे रखास करकी है सेबैस्टियन, उसको जाकर समझाओ कि क्या करना चाहिए, तो कि अगर सेबैस्टियन रुका नहीं रूका नहीं थो उसको पता नहीं क You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly it's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new fifth year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defence against the dark arts. Oh, dear Professor Hecate. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother, and me, in line. I do miss Hogwarts. But I wouldn't mind being in Feldcroft, really, if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cosy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-aura, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. So, Ann betarangin' who knows how Hogwarts go very much miss and how much it hates and how challenges it is. But Randrock's friend and Robby were here. But Ranrock's mother, though, the Mauncle was on a record. Sebastian, when she comes back to her uncle and uncle, she can in front of us. So, Rocky, they can ask them to be an uncle and uncle. But then, my uncle, my uncle was brought up to me, it's happening to their family. So, who got this from the雷? What's on a story? So, Ann said, that my uncle frustrated has become a family. Because, I don't know that my uncle can have it. Plus, that Sebastian's father and uncle could be right. And I know we know that two of them already know them. But I know Sebastian and Sebastian are in the langsam. But you know who's out there. तो जाज नहीं कर सकता है ताकि मेरे अंकल और सबास्टियन में लडाईना हो तो सबास्टियन से इस बार में बात करनी है ठीक है उसको समझाना है कि मतलब अपने अंकल से लड़ना छोड़ दो देखें वो क्या बुलता है सबास्टियन बोल रहा है कि वो मेरी बहन मेरे अंकल मेरी बात सुनते क्यों नहीं है सबास्टियन बोल रहा है कि देख लिया ना कि मुझे क्या क्या जिलना पड़ता है याँ पर और अपने अंकल के लिए सौरी बोल रहा है मैं इसको क्या बोलो इस अंकल भी ठीक है Ann's pain is more than physical it has changed her entirely I miss my sister and I'm going to get her back come with me I need to show you where it happened then I have to go with Sebastian Sebastian said that he will find his wife health, just like she अंकल रिम्स भाम किरें शॉद्न भाल है वे दो रेंरो किष्चल गिज्जमा बन् Hmm.. सब्सक्राब था स्क्राइस पिर किषिया तर शॉद्नगा। जल मे teenager गबिलन्स वे लेखंगा। मेरा यह दो बाल है सब्सक्राइन भगा थे है का टिरान की रहा कि अंकल से प्र मारे वज़े जिम्दार तैराते कि तुम्हारे वजे है एसले रभू झालकर जो राइए जो इस रहा हूआ है में खायों खायों झाला झाली दिन के नंग नज़ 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 नज़.. ये बढ़ीा दस्टाइश अब अच्छू अटाया है ये फोड़ा अच्छू थार्णाक टीमाप करेड की नहीं तुर भुरुचर तुरुचरु टेर रखेड पुरुचरु यह अझा है पुर में लिछ्किन वार्ट आखेडु है अबसके है भी सब्सक्राइब करें जदने अर्समें टी आफिए। सबस्टेन से भी अच्छाइब कलें जए किसे भी अबसे हैं सबस्क्रिकल है इतना पिट रहें लिगेंगे लिगा इस बास नहीं आए लिगेंगेंगे! मुझे चला कि आधी को बाраш जा देख मेरी वो झालो अचे उआ है यूल्ट आख जा के लिए यहाऑज लिए हुब वीम्न ज है यह इस सबसे हैं passion क्बायरें दूरीटें कि एन इतााई Seson थे इसने सारी tanta Gorb Federale Shogun आ आजा में है वह थिए मुआ है सब कि एल चॉकब थाई अगि तुटेवे ही रिपेर कर सकते हैं। इसमेह की रिपेर रिपेर ने का चुछ तो मिलानी से टऴे हैं। झालो टूद शबात कर से बात कर सकते हैं। और अगज है क्यों त्यूनिस यह लंग हैं। एक राज जब सबस्टाइन की फैमली सोईब भीड़ी दिन इस नहीं के लिए हैं एक राज जब सबस्टाइन की फैमली सोई भी थी ना तो अचानक से इने धोएं की महक आई पर इन लोगों ने उटके देखा कि यहां इस साइड एरिया में आग लग लगी है और सबस्टाइन की अंकल ने रुकने ही कोशिश की लेकिन एन भाग कर यहां पर आ गई क्योंकि उसको लगा कि शायद आग में कोई फसाओ को उसकी मदद कर सकते हैं लेकिन एन ने देखा ना कि बहुत सारे गॉबलिन्स मिलकर आग भुजाने की कोशिश कर रहे हैं पर उन्होंने भी एन को देख लिया और बिचारी को भागने तक का मौका ने दिया और उसके उपर शाप डाल दिया है a Anz at Rookwood Castle should we have a look around रैन्रोक के वाफदार यहां ठुपा एे हैं they seem to have set up camp here for a specific reason they have stations for everything Rebellion Sebastian बेगे रुजान है यही पर कुच अ सुराग मिली जिसे रिए जाग दोता कि रान्रोक के वाफदार की क्या कर रहे हैं और उसे हम लोग उलाज ढून सकते हैं । Sebastian said N fuss Todo Goblin इल्य यहां को यहां, सब्सक्राइब हैं। And Rocky is saying why instead of the ministries और मिनिस्टरी इल्यों इल्यां . Sebastian एन प्रोफसर दो कि अवार्स अवार्स शफिसर से की अवार्स आइ में अवार्स पार्स अवार्स है वह था... सबस्टन अवार्स डूश जाए... बढ़ना का नहीं है, हाँ अच्छा Rocky पेंटिंग में पूछा किया इसी दिन लगई थी जिस दिन लगई थी जिस दिन अग उप लगा था Sebastian दो बोला ना कि यह तो देखकर लगए थी जान कुछ की लगई गई थी Rocky को यह कुँआ जाना पचाना सा लग रहा है Sebastian, I've seen this before Oh अच्छा यह इसी दोरा का घर है, याद है हमने मेमोरी में देखा था कि ऐसा ही कुआ था, यही व्यू था ओ भाई साहाब यह इसी दोरा के घर पर क्या ढूंड रहे थे यह गोबलिन यानि कि इसी दोरा के बार में भी पता है गोबलिन्स को Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house There was a little girl and a drought The keepers have shown me other memories as well The girl became a Hogwarts professor Her name was Isadora Morganarch She was one of the keepers The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you I realise it's a lot to take in I'm not even sure I understand it all yet And no, not like Quidditch They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge It has to do with the vault at Gringotts Let me see if I've got this straight You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a port key You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness And now you've been witnessing memories left by keepers Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg It is all a bit much, isn't it? When you put it like that The point is we both have good reason to search this house You for answers about what happened to Anne and me for answers about the keepers Rocky told all the ways to Sebastian Look at this Someone piled this here for a reason Is it blocking something? Only one way to find out So Rocky told me that Professor Rakham and he was also a keeper of these people So keepers' work is that to keep any kind of knowledge to keep any kind of knowledge After taking a fight, this door Rocky will be able to know and Sebastian will be able to know that what the goblins are here and what type of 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 goblins are here and then Sebastian will be able to try to do this Cool, we'll be able to know that episode 1, from the 6th Now we'll be able to find Rocky with the other people and Rocky told us about Sebastian and Sebastian said if you don't know if you don't know then it seems to me you're joking me and I don't know why this is the block so you'll have to open it before going on Can I turn it from Accio or can I take it from Confringo Accio Accio didn't come to work Depulso Depulso जडशले तंद कर दो किने समखते हैं... जड़े हैं? जड़े हैं.. यह जड़े हैं.. सब्सक्तार्ण भीछे है.. तो गॉबलिन्स ने इस रास्ता को इसलिए छुपाया था क्योंकि वो यहां पर कुछ खोजने की कोशिश कर रहे थे तो इस लेटर में लिखा है कि यह मेरा दूसरा हफता है कैम्प में और टेली और लोग आए जा रहे हैं उनको आराम दिलाओं लेगिन प्रोफेसर रैक हम ने इसको मना किया था कि इनसानों के उपर मतलब यह प्राचीन जादू के इस्तमाल मत करना और इसी डूरा को लग रहे है कि बाकी प्रॉफेसर गलत है तो कुल मिलाके बात यह है कि इसी डोरा इन्सानों की मदद के लिए प्राचीन जादू का स्तमाल करना चाहती थी लेकिन प्रोफिसर रैक हम और बाकि प्रोफिसर ने मना किया था तो कि Professor Rackham को भी नहीं पता कि इनसानों को पर ये प्राचीन जादो यूज़ करके उनकी फीलिंग्स को चेंज करेंगे तो उसका क्या असर होगा इसविडोरा का यही मानना है कि उसके पास जब पावर है तो वो उसका यूज़ क्यों नहीं करे और उसको पता भी चल जाएगे कि अगर वो किसी की फीलिंग चेंज करती है जैसे कि कोई बहुत जाला दर्द में तो उसके दर्द खतम कर देगी तो इसका क्या अन्जाम होगा मतलब कुछ तो खतरनाक ही हुआ होगा चलो देखते है इन चेर्स को गैब कर सकता हुआ हां एक जादू दिया था प्रोफिसर वीजी ने हाव गाम ही नहीं और अब रहा है एक आप रारव कि अरव झालाई पुषा एक कि भॉषिश क्यों सरा अजनी ना ना घॉषिडिचे हाना सब्सक्राइब हुआ है कि अप जना मुझे एक मुझे लिए खुछाईब अजो लिए कि लोगाने आप सबस्क्राइब step up मुझे नजर नहीं आया है, क्या मैं मिस्स कर रहा हूं? वह भाई, हाह, यह भी सही है Rocky बोल वहाई कि Sebastian तुम यकीन ने करोगे लिगिन जो तुमारा खुफया तैखाना है ना होगवर्ट्स में वह यहां से नजर आ रहा है और Sebastian को लगए कि Rocky खड़े खड़े सब्सक्राइब देख रहा है Rocky का बाद से बाद से जर्ट्स अवाद है What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see Wait, we can get straight to the Undercroft from here Ominous will be flawed We can But perhaps best not to tell anyone else about this for now Even Ominous Understood Well then, invisible, secret, ancient, magic, passageway Here we come So here we have to go direct Undercroft I'm tempted to hold my breath Rocky ने Sebastian को ये भी बता दिया ना कि ये जो मेरी ability है कि एक जगा से मैं दूसरे जगा जाने का रास्ता देख सकता हूँ ये भी कुछ प्राचीन जादू से लेना देना है सब्सक्राचीन ने बोला कि तुम ने तो बोला था इसी डोरा के घर से वहां से यहां आए तो यहां पर कुछ बन गया है इसलिए वो डोर यहां तक लेक्या आए लेकिन यह है क्या है लेकिन यह है क्या है तो इस नोट को एग्जामिन करना है किसे क्या पता चलता है कुछ निए पता चल रहा है मुझे हाँ अरून जाएं यह कि वाश्वीत के की जाएं बुब से अवरलाशी ज़्ड इस अवरल मारा की तार सब्सक्ष़ कर नेदेद्टर अजहाँ कर वरल्म यहां चलता है वो जियरोबने शत्ती है, वैस्चिझ वेखे जाल्ट दजिर वेखें अन्छीज मैं नेत्व शजार बाँशी सुब बीपिती है वा इंजा बीजार, चुिछ मैंहीं। टनीजनीक दे ती व सिर्डिवेंस वहालbad hmmm very well but that doesn't mean it's not ancient magic there's still so much we don't know about it true perhaps this triptych will lead us to answers then we'll have to unravel what this all means but now I need to see Ominous don't worry I won't tell him anything did I mention that apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts you did not sounds worth looking into सबस्टेशन खुश है को सब बता दिया है तो सबस्टेशन यह भी बोल रहता ना है कि तुमने बुला था कि गॉबलिन्स के पास भी इंशन्ट मैजिक है तो कहीं इसी प्राचीन जादू का यूज करके शाप तो नहीं लगा एंग उपर तो रॉकी ने बुला कि मुझे नहीं लगता है क्योंकि एंग के उपर मैंने प्राचीन जादू के कोई निशान देखे नहीं क्योंकि रॉकी को प्राचीन जादू के ट्रेसिस नजर आते है ना सबस्टेन ने बुले कि एक बार फिर भी इस बारे में हम लोग बात करेंगे और सर्च करेंगे लेकिन अभी फिलाल यहां से निकलते हैं नैटी ने किसी फैल बाटन कैसल के आस पास बुलाया और बुलाएगी किसी को भी बोलना मत और रात में आना आटी ने किसी को भी बताने से मना किया इसका ही की मतलब है कि कुछ ख़दरनाक कर रही है वो तो यह जो Astronomy Class है यह हम लोग कर सकते हैं यह Unlocked है इसके लावा Side Missions भी है बहुत सारे Astronomy Class किया था हमने किया एक बार भी I think मैंने किया नहीं है लेकिन अभी क्या किया जाए Side Mission या फिर Astronomy Class Side Mission में बहुत कुछ है कैसे चलो यहाँ पर आज हम लोग एपिसोड खतम करते हैं और आप लोग कॉमेंट करें बताना है Side Mission किया जाए Next Episode की स्टार्ट में या फिर Main Mission कॉमेंट करना और जानिस पहले बाई वीडियो को लाइक जरूर से करना कि अगर आप लोगा प्यारो सपोर्ट रहेगा जितने आप लोग लाइक्स करोगे उतनी जल्देली मैं वीडियो बनाते रहूंगा और कॉमेंट करें बताना है कि आज की एपिसोड कैसा लगा मैं मिलता हूँ नेक्स एपिसोड में तब तक कि लिए टाटा टेक क्यार बाई बाई